I can't forget the.
Hello friends, welcome back to my channel Vaishnavi kitchen. आज मैं आपको वेजेस से भरा हुआ इतना शानदार नाश्ता, आप चाहे तो उसे नाश्ता नहीं कह सकते, तो आप उसको खाने में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह का मैं आज आपको पॉकेट पराठा बनाना बताती हूँ। इतना अच्छा वेजेस से भरा हुआ है, हेल्दी है बच्चों के लिए भी। आप चाहे तो बच्चों के टिफ़िन में भी उसको भेज सकते हैं। उसके लिए आपको किसी चटनी की या कोई सब्ज़ी की आवश्यकता नहीं रहेगी, आप वैसे ही उसे खा सकते हैं। तो चलिए आइए बनाते हैं, स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ वेजेस लिए हैं, जिसमें शिमला मिर्च मिर्च, गाजर, पत्ता गोभी, टमाटर, चकुंदर और ये अदरक और हरी मिर्च है, जिसे हम बारीक बारीक चॉप करेंगे और बारीक कटिंग करने के बाद में ही हम इसका वो बनाएँगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं शिमला मिर्च को, जिसे मैंने इस तरह से कटिंग कर दी है और इसके अंदर का जो बीज का हिस्सा होता है, ये बीज वाला, उसको हम हटा देंगे और उसके बाद में इसकी अच्छे से कटिंग हो जाती है आराम से, बहुत छोटे छोटे पीसेस में। तो फ्रेंड्स, ये जो मैं पराठा बनाना बता रही हूँ आपको, वैसे तो आप इसे नॉर्मली पराठे की तरह भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसको पॉकेट पराठे का नाम क्यों दिया है? मैंने इसको पॉकेट पराठे का नाम इसीलिए दिया है कि इसकी जो साइज़ है बिल्कुल पॉकेट की जितनी सी है, जिसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में बड़ी इजी वे में रख सकते हैं, आराम से रख सकते हैं और बच्चे भी इसे बड़े शौक से खाएँगे क्योंकि बहुत टेस्टी होगा, बहुत हेल्दी होगा, वेजेस से भरा होगा। इसमें हम सारी वेजेस डालेंगे, जो आपके बच्चे नहीं भी खाते हैं ना, वो भी वेजेस आप इसमें डाल सकते हैं, जिससे कि वो आराम से खा लें। तो इसमें आप उन वेजेस का यूज़ ज़रूर करें जो आपके बच्चे नहीं खाते हैं, तो वो भी इसे खा लेंगे आराम से। तो हमें बच्चों को पौष्टिक आहार देने के लिए कुछ इसी तरह के नुस्खे अपनाने पड़ते हैं जिसमें बच्चे आराम से खा लें। तो यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी ली है, फिर पत्ता गोभी की भी हम इसी तरह से कटिंग करेंगे। और फ्रेंड्स, सर्दी का मौसम है, अगर इस मौसम के अंदर अगर हमने इस तरह के पराठे बना करके नहीं खिलाए बच्चों को तो फिर क्या खिलाया। तो इसीलिए मैंने कहा कि इस तरह के पराठे ज़रूर बनाएं जिसके अंदर बहुत पौष्टिक तत्व वाले हों, वेजेस से भरे हों। और आप चाहें तो इसे और भी तरह से बना सकते हैं, वेज चीज़ वगैरह इस तरह का डाल के, तो किसी भी तरह से हम इसको बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने सभी वेजेस को अलग अलग तरीके से कटिंग करी है। पत्ता गोभी की बारीक सी चॉप करा है मैंने, और यहाँ गाजर ली है जिसको मैं कद्दूकस कर रही हूँ। और उसके बाद में हम लेंगे अलग अलग वेजेस जिनको हम कटिंग करके एक साथ ले लेंगे। और ये पराठा ऐसा है फ्रेंड्स जिसको आपको बेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब हम इसको बनाएंगे इसकी शेप ही ऐसी होगी जिसके अंदर हमें इसको बेलने की या इसको बेलन की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी मतलब। तो इसको इस तरह से हम बनाएंगे, बहुत ही आसानी से बनेगा, बहुत अच्छी तरह से बनेगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि कुछ ख़ास चीज़ें हैं जो आपको वीडियो के मध्य में और अंत में मिलेगी, तो उसे कंटिन्यू देखते जाएं। इसमें कुछ विशेष बात मैंने बताई है जो आप इसमें देखेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपको वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशन हो वो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर चकुंदर, गाजर, शिमला मिर्च, हरे मिर्च और टमाटर, इन सबको बारीक बारीक चॉप कर लिया है और अदरक का एक टुकड़ा लिया है हमने एक इंच का, उसे भी मैंने इस तरह से बारीक कटिंग कर ली है। तो ये जो वेजेस मैंने कटिंग करके लिए, उन्हीं वेजेस से ही हम बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारी वेजेस मैंने इस तरह से कटिंग कर ली। अब आप देख सकते हैं मैंने क्या क्या वेजेस कटिंग करी है। गाजर है, पत्ता गोभी है, प्याज है, शिमला मिर्च है, टमाटर, हरी मिर्च, चकुंदर और अदरक का टुकड़ा और कुछ बॉयल करे हुए आलू मैंने लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है जिसके अंदर मैंने जीरा और राई डाल दिए हैं उसके ऑयल के अंदर। और उसके बाद में मैंने जो हरी मिर्च थी तीखी वाली, पहले उसको पकाया है। तो वो जब तेल के अंदर जब हम हरी मिर्च को डालेंगे तो उसके तेल के अंदर भी थोड़ा तीखापन भी आ जाएगा। इसीलिए हम इसको सबसे पहले ऑयल के अंदर हरी तीखी मिर्च को डालते हैं। उसके बाद में हम जब ये पक जाती है तो बाकी और वेजेस जो होती है उसको डालेंगे। तो पहले हम इसको थोड़ा सा हल्का सा पकाएँगे जिससे कि ऑयल के अंदर तीखापन आ जाए और उसके बाद में बाकी बची हुई वेजेस जो है उनको एक एक करके डालेंगे जिससे कि वो पक जाए जब उसके बाद में डालेंगे। तो पहले मैंने डाली है अदरक। अदरक को आप चाहे तो थोड़ा सा ग्राइंड कर ले, बिल्कुल बारीक पेस्ट भी बना सकते हैं इसका। तो मैंने यहाँ सिर्फ उसके टुकड़े टुकड़े करके ही डाले हैं और यहाँ पर फिर हम डाले हैं प्याज। तो प्याज को भी हम थोड़ा सा पकने देंगे और जब प्याज अच्छे से पक जाएगा तो फिर जो चकुंदर थी उसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। तो सब प्याज पक चुका है, अब हम डाल रहे हैं इसके अंदर चकुंदर। अब चकुंदर को हमें थोड़ा सा पकाना पड़ेगा ना, क्योंकि वैसे तो मैंने बारीक बारीक कटिंग करी है इसकी, लेकिन इसको थोड़ा सा पका के या फिर इसके अंदर ही हम गाजर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी जो थी ये सभी इसके अंदर ऐड कर देंगे। और इसको ऐड करने के बाद इन सभी वेजेस को हम मतलब कहने का मतलब है एक साथ हम पका लेंगे इसको। और आप चाहे तो एक एक करके भी पका सकते हैं। जो चकुंदर हमने डाला है ना, उससे थोड़ा सा पराठा अलग से हो जाएगा तो अच्छा लगेगा मतलब। तो इस तरह से देखिए मैंने सारी वेजेस इसके अंदर ऐड कर दी है। तो फ्रेंड्स, अब इसमें ऐसी कौन सी सब्ज़ी बची है, कौन सी वेजेस बची है जो आपके बच्चा नहीं खाता है? आपके बच्चे जिसे नहीं खाते हैं उस वेजेस को आप इसके अंदर डाल के पका करके फिर खिलाइए, सभी बड़े शौक से खाएँगे, ये मैं आपको कह सकती हूँ। और ये वेजेस हमारी पक के रेडी हो चुकी है। टमाटर भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब बचा क्या है इसमें डालने के लिए? अब हमारे पास बचे हैं जो बॉयल करे हुए आलू हमने रख रखे थे, उसे हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस बटाटोस को जो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं, अब इसको इसमें मिक्स कर देंगे। और इतने जैसे ही हमारा मसाला ये मतलब वेजेस जो है सारी पक चुकी है, अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले डालने से पहले हम इसके अंदर थोड़ा सा काट के डाल देते हैं जो हरा धनिया था, वो हरा धनिया मैंने इसके अंदर डाल दिया है। उसे भी हम इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब देखिए किस तरह से सुंदर सा लग रहा है हमारा ये बहुत ही अच्छा वेजेस भरा हुआ, जो आज का नाश्ता बनाने वाले हैं हम। बहुत ही शानदार बनेगा फ्रेंड्स, इसे आप देखते रहिए, स्किप ना करिए वीडियो को। तो ये देखिए मैंने इसको पका लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब मैं नमक सबसे लास्ट में मतलब पूरे मसाले पक, वेजेस पकने के बाद इसीलिए डाल रही हूँ क्योंकि अब जो नमक से थोड़ा सा पानी छूटेगा ना, उससे ये वेजेस बहुत अच्छे से पक जाएगी और इसके अंदर मसालों में हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ मैंने उसके अंदर चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया, एक चम्मच मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच मैंने इसके अंदर डाल दिया है धनिया पाउडर। ये देखिए सभी को मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है और साथ में हमने इसके अंदर थोड़ा सा ऐड कर दिया है अमचूर पाउडर। तो इसको मिक्स कर लिया है अमचूर पाउडर से। अगर अमचूर पाउडर आपके पास नहीं हो तो चाट मसाला ऐड कर सकते हैं और चाट मसाला भी नहीं है तो आप इसमें नींबू का यूज़ कर सकते हैं, उससे थोड़ा सा टेस्ट आ जाएगा। तो ये देखिए अपना मसाला बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही अच्छा लग रहा है दिखने में, बहुत ही शानदार है। और इसमें हम इस स्टेज पर डालेंगे गरम मसाला और थोड़ी सी हींग। तो ये दोनों हम इसमें ऊपर से डालेंगे ताकि इसकी खुशबू में चार चाँद लग जाए। और जब पराठा हम खाएँगे तो बहुत अच्छा लगेगा। आप उसे चटनी के साथ सर्व करो या फिर सिंपल खाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत अच्छा लगेगा। सिंपल भी खा सकते हैं। आपको पता है ये पराठा मेरा फेवरेट पराठा है क्योंकि इसके अंदर सारी वेजेस होती है और इतना अच्छा लगता है ना खाने में भी ये, जिसकी कोई हद नहीं। तो मैं सबसे ज़्यादा अधिकतर आप समझ सकते हैं कि संडे को हमारे यही पराठा बनता है। तो चलिए चलते हैं आगे की स्टेप पर। तो यहाँ मैंने आटा जो है वो लगा लिया है, उसका डो बना लिया है। अब उसमें से एक छोटी सी लोई लेंगे हम इस तरह से, उसको आटे में करके उसको बेलेंगे। अब यहाँ एक ख़ास बात ध्यान रखने की यही है कि हमें बिल्कुल पतली चपाती लेनी है, मोटी चपाती नहीं लेनी है, ताकि अंदर तक वेजेस भी पक जाए और अच्छे से ये बन के रेडी हो जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इतनी पतली चपाती बनाई है और इसे ज़्यादा पतली बनाने की आवश्यकता नहीं, नहीं तो वेजेस बाहर निकल जाएगी सारी। अब हम इसके अंदर ये मसाला फिल कर देते हैं जो हमने बना करके रेडी कर लिया है। ये देखिए इसको मैंने अच्छे से फैला दिया है इस पराठे के ऊपर, चपाती के ऊपर। अब हम इसको इस तरह से पॉकेट की शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको पॉकेट की शेप दी है और लास्ट में इस साइड से। तो ये हमारा हो गया है पॉकेट पराठा। अभी हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ हाथों से हल्का सा प्रेस करना है और इसको एक पॉकेट की शेप देनी है। ये देखिए और ये हमारा पॉकेट पराठा बन के रेडी हो चुका है। चलिए चलते हैं। मैंने यहाँ तवा गरम किया है और तवे के ऊपर ही मैंने थोड़ा सा घी लगा दिया है। घी लगाने के बाद में इस पॉकेट पराठे को हम इस पर रखने वाले हैं और इसको पकाने वाले हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसको पकाएंगे। इसको दोनों साइड से पलटते हुए इसको सेकना है मीडियम फ्लेम पर और ऊपर से हम इसे फिर से घी लगा देंगे थोड़ा सा। और घी लगाने के बाद में हम इसको एक पलटे की सहायता से इसको पलट देंगे। तो इसको धीरे से उठाना आराम से और इसको इस तरह से पलटते हुए देखिए, आप देख सकते हैं दूसरे साइड में कितना अच्छा कलर आ गया है। और इसको हम अच्छे से सेकेंगे। धीमी आंच में मैं इसीलिए बोल रही हूँ कि ये अंदर तक सिक जाए, तब हम इसको निकालेंगे। तो धीमी आंच में ही इसको सेकना है और इसको पलटते हुए सेकना है। और देखिए तो आप देख सकते हैं इसमें दोनों साइड में अच्छा सा कलर आने लग गया है। तो इसको हम इस तरह से पलटते हुए सेकेंगे। जब तक ये पराठा सिक रहा है तब तक हम एक और पॉकेट पराठा बना लेते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, वापस से एक बार फिर से देख लीजिए पॉकेट पराठा बनाना। ये देखिए इस तरह की शेप देनी है हमें और इस तरह से पॉकेट की शेप आ जाएगी ये। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये। तो चलिए इसको भी हम सेक लेते हैं उसी पराठे के साथ। तो यहाँ मैंने लगा दिया है घी और उस पर रख दिया मैंने इस पराठे को। और जब तक ये पराठा सिक रहा है तब तक इसको भी हम अच्छे से सेकेंगे। तो हमें इसको पराठे को इस तरह से पक, पकड़ते हुए साइड से भी सेक लेना है अच्छे से। तो फ्रेंड्स है ना ये एकदम अच्छा सा और आसान तरीके से बनाया हुआ पराठा। सिर्फ हमें एक बार चपाती बेलनी है और उसके बाद में हमें बेलन का यूज़ नहीं करना है। तो ये पराठा एकदम चपाती के बाद में इसको सिर्फ पॉकेट की शेप देनी है। ये देखिए हमारा दूसरा जो पॉकेट पराठा था वो भी बन के रेडी होने वाला है। उसमें भी धीरे धीरे कलर चेंज होता जा रहा है, सिकता जा रहा है वो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारे जो दोनों पराठे हैं वो बना करके हमने इस तरह से रेडी कर लिया है। और मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये पराठा बहुत पसंद आया होगा, पॉकेट पराठा। तो ये देखिए, चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। ये यहाँ पर मैंने दोनों पराठे बना करके रेडी कर लिए हैं, ये देखिए। और इस तरह से हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स रेडी हो चुका है हमारा पॉकेट पराठा बनके। तो मुझे उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आया होगा। अब आप इसे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, चाय के साथ, चटनी के साथ। तो फ्रेंड्स आप इस पराठे को एंजॉय करें।